गेट पर नीमू मिर्ची लटकाना हो या फिर एक्जाम्स में जाने से पहले दही चीनी खाना या रिवर्स एंड वैल्स में सिक्के डालना ऐसे बहुत से काम है जो हम इंडियन्स डेली करते हैं बट नहीं जानते क्यूं हेलो तिंकर्स मैं अक्षत इस वीडियो में आपको बताओंगा क्रेजी साइन्स बेहाइंड इंडियन ट्रेडिशन्स जब कोई हिकप्स ले रहा हो तो ये क्यूं कहा जाता है कि उन्हें कोई याद कर रहा है तो ऐसा इसलिए कहा जाता है ताकि उनका माइंड साइन्स एक्चुली नीबू एन मिर्ची में विटेमिन सी पाये जाता है तो जिस थ्रेड के जरीए वो गेट पे लटका होता है विटेमिन सी उसी थ्रेड के जरीए हवा में फैल जाता है और हमारे घर से कीडे मोकोडो मौस्किटोज फ्लाइज को दूर रखता है जब आप शादियों में जाते हैं तो आप वहां कितना भी शगुन दे लेकिन एक रुपा जरूर दिया जाता है बट ऐसा क्यों ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि एक रुपाय ये दरशाता है कि आप फ्यूचर में उनके साथ और भी ट्रांज करना चाहते हैं और शागुन जैसे पांसो एक ग्यारा सो एक एक सो एक एवर लास्टिंग रिलेशन्सिप का साइन बनता है आप कभी ना कभी ऐसी जगह जरूर गए होंगे जहां रिवर एंड वैल्स में सिख्के डाले जाते हैं और रीजन दिया जाता है इट ब्रिंग्स गुड लग बट ऐसा नहीं है यह हमारे एंसेस्टर्स का स्मार्ट वेता हमें हेल्दी रखने के लिए क्योंकि पूराने टाइम में जो सिख्के होते थे वह कौपर के होते थे और कौपर वाटर को डिसिंफेक्ट करने में हैल्प करता है और जब हम अपने कौपर के सिख्क और वाइरस इसको भी डिसिंफेक्ट कर देता था बट आज के टाइम पर ऐसा करना सही नहीं है क्योंकि हमारे सिख्के स्टेनलेस स्टील के हैं ना की कौपर के हमारे इंपोर्टेंट टास्क जैसे एक्जाम्स या मीटिंग से पहले कहा जाता है कि दहीचीनी जरूर खाना इसा क्यों एक्चुली में शुगर एंड कर्ड हमारे बॉड़ी के टेंपरेचर को कूल डाउन करने में हैल्प करता है और शुगर के इंटेक से हमें ग्ल्कोस मिलता है जो हमें इंस्टेंट एनरजी देता है जिससे हम अपने वर्क में अपना बैस्ट परफॉमेंस दे सके गाइज अगर आप इस वीडियो का पार्ट टू चाहते हैं तो कमेंट्स में बताइए और चैनल को सबस्क्राइब कीजी